एक गांव में एक लड़का रहता था जिसका नाम मोहन था। मोहन के पास एक तोता था जिसे वह बहुत प्यार करता था। वह तोते को रोज खाना खिलाता और उससे बातें करता। तोता बहुत होशियार था और मोहन को तरह तरह की बातें सिखाता। एक दिन मोहन के घर के पास एक कौवा आ गया। कौवा चालाक और शरारती था। वह मोहन के तोते से जलता था क्योंकि मोहन तोते का बहुत ख्याल रखता था। कौवे ने सोचा, मैं भी मोहन से दोस्ती करूंगा और उसे धोखा देकर उसका सारा खाना खा जाऊंगा। वह मोहन के पास गया और मीठी मीठी बातें करने लगा। मोहन को कौवे की बातें अच्छी लगी और उसने भी कौवे को दाना डालना शुरू कर दिया। तोते ने देखा कि कौवा बहुत चालाकी कर रहा है। उसने मोहन को समझाने की कोशिश की, मोहन, ये कौवा अच्छा नहीं है। ये तुम्हें धोखा देने की कोशिश कर रहा है। लेकिन मोहन तोते की बातों को अनसुना कर देता और कहता, कौवा मेरा दोस्त है, तुम ऐसा क्यों कह रहे हो? कुछ दिन बाद कौवे ने मौका देखकर तोते के पिंजरे का दरवाजा खोल दिया और उसे उड़ने के लिए मजबूर किया। जब मोहन आया तो उसने देखा कि उसका प्यारा तोता गायब हो गया है। उसे बहुत दुख हुआ और वह समझ गया कि यह सब कौवे की चाल थी। अब कौवा रोज मोहन के पास आता और उसका खाना खा जाता। कौवे को भी दूर भगा दिया और फिर से तोते का अच्छे से ख्याल रखने लगा। इस कहानी से यह सीख मिलती है कि हमें सही और गलत दोस्तों की पहचान करनी चाहिए और बिना सोचे समझे किसी पर भरोसा नहीं करना चाहिए।